Bihar ek soch के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, mukesh sahani एक बार फिर से चर्चा में आ गए हैं। इस बार mukesh sahani ने ऐसा बयान दिया है कि कहा जा रहा है कि tejashwi yadav से mukesh sahani का मोह भंग हो गया है। क्या mukesh sahani तेजस्वी का साथ छोड़ देंगे? क्या mukesh sahani महागठबंधन से बाहर हो जाएंगे और एनडीए के साथ मिलकर 2025 का चुनाव लड़ेंगे? देखिए, ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि mukesh sahani ने ऐसा बयान दिया है कि बिहार के सियासत में एक बार फिर से चर्चाएं तेज हो गई है। कयास लगाया जा रहा है कि mukesh sahani जल्द ही महागठबंधन का साथ छोड़कर एनडीए के साथ चले जाएंगे। देखिए, mukesh sahani ने कहा कि हमें किसी अपने भाई और भतीजे को सांसद और विधायक नहीं बनाना है। तो देखिए, अब कहा जा रहा है कि mukesh sahani ने ऐसा बयान क्यों दिया, उनके निशाने पर कौन है, कहीं tejashwi yadav तो नहीं है। देखिए, 2024 के लोकसभा चुनाव में 3 सीट mukesh sahani के पार्टी को दिया गया था और तीनों सीटों पर mukesh sahani ने अपने परिवार से किसी को भी नहीं उतारा चुनावी मैदान में, यानी कि तीनों के तीनों सीट पर mukesh sahani के सगा संबंधी कोई नहीं था। mukesh sahani ने साफ तौर पर कहा कि भाई, हमें किसी अपने भाई और भतीजे को सांसद और विधायक नहीं बनाना है। तो mukesh sahani के निशाने पर कौन है? देखिए, जब भी परिवारवाद का बात आता है तो लालू परिवार पर सीधा निशाना साधा जाता है, क्योंकि लालू परिवार में तमाम आप कह सकते हैं कि विधायक हैं, मंत्री हैं, पूर्व डिप्टी सीएम है, दो दो मुख्यमंत्री हैं, तो कहीं ना कहीं निशाना जो लालू परिवार पर होता है परिवारवाद को लेकर। तो इस बार mukesh sahani ने क्या tejashwi yadav को टारगेट किया है? हालांकि mukesh sahani ने नाम किसी का भी नहीं लिया, लेकिन जो राजनीतिक पंडित हैं वह अनुमान लगा रहे हैं कि mukesh sahani का लालू परिवार पर निशाना तो नहीं है। mukesh sahani का क्या tejashwi yadav से मोह भंग हो गया है? क्या mukesh sahani महागठबंधन का साथ छोड़ देंगे और 2025 के विधानसभा चुनाव में एनडीए के साथ यानी कि BJP के साथ मिलकर चुनाव तो नहीं लड़ेंगे। देखिए, लगातार mukesh sahani चर्चा में है, निषादों के नेता हैं और निषादों की बड़ी पार्टी है वीआईपी, जिसके संरक्षण mukesh sahani है। चर्चा तो होगा ही। फिलहाल mukesh sahani अपने इस बयान से चर्चा में है। कहा जा रहा है कि क्या mukesh sahani का मोह भंग हो गया है और जल्द ही महागठबंधन छोड़कर एनडीए में शामिल तो नहीं होंगे। बहरहाल एक एक अपडेट हम आपको दे रहे हैं। Bihar ek soch के यूट्यूब चैनल पर बन रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।